स्टूडेंट, आज के इस video में हम class 12 समाजशास्त्र के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 2024 board एग्जाम में समाजशास्त्र का पेपर देने वाले हैं, तो पूरे किताब के विस्तृत उत्तरीय प्रश्न आज के इस video में हम बताने वाले हैं, जो आपके 2024 के board एग्जाम में आपका 100% यही सारे प्रश्न आएगा जो आज की इस video में हम आपको बताएंगे। टॉपर बनना है आपको समाजशास्त्र में तो आज के इस video को आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, क्योंकि पूरे बुक का हम विस्तृत उत्तरीय प्रश्न बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, हमें क्या टॉपर बनना है Sociology में। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है, ये क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है। आपके board एग्जाम में 8 नंबर का एक प्रश्न होता है, समझ में आ गया, आपका 8 नंबर का एक प्रश्न होगा और ये 3 प्रश्न पूछे जाते हैं। तो 24 नंबर यदि आपको कंफर्म करना है तो सबसे पहले आपको महत्वपूर्ण जो है क्या प्रश्न को जानना होगा, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न को। तो यहाँ पर जो सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है कि नगरीकरण क्या है, नगरीकरण क्या है, इसके गुण एवं दोषों की व्याख्या कीजिए। जो आपका नगरीकरण है ये किसे कहते हैं, इसके जो गुण एवं दोष है इसकी व्याख्या कीजिए तथा इसके दोषों को दूर करने के क्या है उपाय सुझाइए या उपाय बताइए, ऐसे भी आपका पूछा जा सकता है। तो इसको आपको तैयार करना है। ये आपका जो क्वेश्चन है 2020 में पूछा गया था, 2022 के board एग्जाम में पूछा गया था और 2023 के board एग्जाम में भी पूछा गया है। यहाँ पर गलती से 33 हो चुका है, लेकिन ये 2023 के board एग्जाम में भी क्या है पूछा गया था। तो तैयार कर लेंगे स्टूडेंट तो आप ही के लिए बेटर होगा, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में देखिए दूसरा प्रश्न क्या पूछा गया है कि आधुनिकीकरण क्या है, आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं, भारतीय समाज पर इसके प्रभावों का मूल्यांकन कीजिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हम ऐसे क्वेश्चंस आपको बताएंगे जिससे क्या है आपका 24 नंबर बहुत ही आराम से पक्का हो जाएगा। बस इन सभी प्रश्न का आप उत्तर तैयार कर लीजिए। तो आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं इसके बारे में बताना है। भारतीय समाज पर इसके जो प्रभाव है, सबसे पहले इसका क्या है आपको परिभाषा देना है कि इसका परिभाषा होता क्या है। आधुनिकीकरण के बारे में हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर बना दिया है, video बना दिया है, इसका नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा, प्रश्न सहित उत्तर है। उसके बाद में क्या है, भारतीय समाज पर इसके प्रभाव, यानी जो हमारा भारतीय समाज है इस पर जो प्रभाव है इसका हमें क्या है मूल्यांकन करना है। इस प्रकार से इसका पूरा डिटेल में इसका आंसर देना होगा, तो इसके बारे में है। और इस video में जितने भी बताए गए मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ, इसका यदि आपको आंसर चाहिए तो आंसर कहाँ मिलेगा, आपके क्वेश्चन बैंक में मिलेगा, आपकी बुक में मिलेगा। बेसिकली ये आपका क्वेश्चन बैंक से ही लिया गया तो क्वेश्चन बैंक में इसका आंसर मिलेगा। यदि आप आंसर क्या है ढूंढना नहीं चाहते तो आपको करना क्या है, सिंपल सा आपका क्या है ट्रिक कह लीजिए, सिंपल सा कुछ भी कह लीजिए। सिंपल सा आपका यूट्यूब पर सर्च करेंगे, क्या सर्च करेंगे, जैसा कि आधुनिकीकरण से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में सर्च करने के बाद में आपको बाई, देखिए इस तरह से आपको क्या बाई लगाने के बाद में हमारे चैनल का नाम लिख देना है, Shivam Study क्या लिख दीजिएगा स्टूडेंट, Shivam Study Knowledge. जो भी आपको वीडियो देखेगा उस वीडियो में इस क्वेश्चन का आंसर आपको इजीली मिल जाएगा। समझ में आ गया? नहीं तो सबसे आसान तरीका है क्वेश्चन बैंक में, इसमें हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल है, तो तैयार कर लीजिएगा स्टूडेंट। उसके बाद में देखिए तीसरा प्रश्न क्या पूछा गया है, पंचायती, यहाँ पर देखिए पंचायती राज द्वारा, राज्य व्यवस्था द्वारा ग्रामीण समाज में उत्पन्न परिवर्तनों का वर्णन कीजिए। यानी जो पंचायती राज व्यवस्था है इसके द्वारा जो ग्रामीण समाज में उत्पन्न परिवर्तनों का क्या है आपको वर्णन करना है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 2023 यानी पिछले साल के बोर्ड एग्जाम में ये पूछा गया था। आप जाकर पेपर उठाकर देख सकते हैं सोशियोलॉजी का। समझ में आ गया? सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लेंगे तो क्या है आपका 24 नंबर कंफर्म रहेगा। और 24 नंबर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में क्या है एक प्रकार से 100 नंबर का पूर्णांक होता है, तो 24 नंबर आपका जब आप निकाल देंगे तो आपका क्या है 76%, क्या है 76 नंबर होगा, तो उसमें क्या आपका कुछ परसेंटेज बनेगा नहीं। तो 24 नंबर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लॉन्ग क्वेश्चन भी क्या है कहते हैं। समझ में आ गया? उसके बाद में देखिए 4 नंबर प्रश्न क्या है, देखिए 4 नंबर प्रश्न पूछा गया है कि वैश्वीकरण का भारतीय समाज पर प्रभाव बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है ना ज़्यादा छोटा है। पूछा क्या गया है कि वैश्वीकरण का जो भारतीय समाज है इस पर क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में हमें डिटेल में इसका आंसर देना है। समझ में आ गया स्टूडेंट? एनसीईआरटी का ये क्वेश्चन है, 2018 में पूछा गया था। यहाँ पर आप डेट नोट जरूर कर लीजिएगा क्योंकि ये जो पूछा गया था और ये पूछा भी जाएगा। जैसा कि यहाँ पर 2018, फिर 2019, फिर 2000 क्या है 20, यहाँ पर एक साल का गैप है। 2021 में नहीं पूछा गया था, 2023 में नहीं, तो इस बार क्या है 2024 में भी काफ़ी चांसेस है इसके आने के, तो तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और खासकर क्या है ये एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है भैया। समझ में आ गया? तैयार कर लीजिएगा प्यारे विद्यार्थी। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, काफ़ी विद्यार्थी इस वीडियो के लिए कमेंट कर रहे थे, तो हमने सोचा कि क्वेश्चन बैंक से रिलेटेड है और क्वेश्चन बैंक से ही ज़्यादातर आते हैं, तो हमने बना दिया है। और वैसे भी आपको वीडियो चाहिए और इंपॉर्टेंट वीडियो, तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक वाला वीडियो देखना है, part one topic video, part two. इसके लिए आपको क्या है ज़बरदस्त मेहनत करना है। और सारे जो भी क्या कमजोर स्टूडेंट है और जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और जिनको सिर्फ पास होना है, उनके लिए क्या है ट्रिक, उसके लिए है कि वो क्या करेंगे क्या कि वो आप जाएंगे हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में, वहाँ पर हमने पार्ट वन और पार्ट टू का हर एक सब्जेक्ट का हमने प्लेलिस्ट बना रखा है, उसमें हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक बनाया हुआ है। इंपॉर्टेंट टॉपिक में आपको सारे थ्री टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु और दीर्घ, ये थ्री टाइप के क्वेश्चन आपको टॉपिक वाले वीडियो में मिल जाएगा, जो आप तैयार कर लेंगे, आप अच्छे मार्क्स से पास होंगे और अच्छे परसेंटेज लेकर आएंगे। समझ में आ गया? तो तैयार कर लीजिएगा। तो देखिए पांचवा क्या है आपका क्वेश्चन, भारत में स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों में, देखिए भारत के स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों में औद्योगिकीकरण का, जो आपका औद्योगिकीकरण है, इसका वर्णन कीजिए। 1982 में बम्बई टेक्सटाइल, जो आपका बम्बई टेक्सटाइल है, मिल की प्रसिद्ध हड़ताल, जो आपका मिल का इसका क्या है, प्रसिद्ध हड़ताल का संक्षिप्त वर्णन करना है। इसके संक्षिप्त वर्णन के बारे में इसका पूरा आपको डिटेल में आंसर देना पड़ेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हालांकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस video में हम बताएंगे, लेकिन ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए 2019 में पूछा गया था, 2020 में पूछा गया था, 2021 में पूछा गया था, 2022 और पिछले साल भी क्या है पूछा गया था स्टूडेंट। तो इस साल भी काफ़ी चांसेस, जैसा कि आप देख सकते हैं, लगातार पूछा गया है, तो इस बार भी आने की काफ़ी चांसेस है, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा। हालांकि थोड़ा आपको क्वेश्चन क्या है लंबा दिख रहा होगा, एक प्रकार से बड़ा दिख रहा होगा, लेकिन ऐसा है नहीं। आपको क्या है इसका आंसर आप देखेंगे, जब आप पेपर में देखेंगे तो वहाँ पर एक दो लाइन का होगा। यहाँ पर हमने तीन लाइन को लिखा है, लेकिन वहाँ पर आपका क्या है एक दो लाइन में पूरा कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन उसका आंसर आपको देना पड़ेगा, क्योंकि भैया आठ नंबर का है, पहले दस नंबर का होता था, अब आठ नंबर का है, तो तैयारी में आपको लगना पड़ेगा। समझ में आ गया? सारे क्वेश्चंस को आप सबसे पहले क्या है लिख लीजिए, लिख लेंगे तभी आपका क्या है सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न, छह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, भूमंडलीकरण ने संस्कृति को बहुत से, यहाँ पर देखिए भूमंडलीकरण ने संस्कृति को बहुत से तरीकों द्वारा क्या है प्रभावित किया है, बहुत से क्या है तरीकों द्वारा प्रभावित किया है, विस्तार से समझाइए। यानी जो भूमंडलीकरण है इसने क्या है संस्कृति को बहुत से तरीकों से प्रभावित किया है, इसका बारे में इसको क्या है डिटेल में विस्तार से आपको समझाना है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है 2023 यानी पिछले साल पूछा गया था। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर दो दो बार क्या है आप बता रहे हैं कि 2023 में पूछा गया, तो कितने क्वेश्चन 2023 में? तो भैया मैं बता दूं आपको छः क्वेश्चन आपका होता है विस्तृत उत्तरीय में। तो ये नहीं कि छः क्वेश्चन का आपको करना करना आपको तीन ही क्वेश्चन है, लेकिन क्या है अथवा लगा होता है, जैसा कि आपको पता होगा, आप हमारे होशियार स्टूडेंट हो, समझ में आ गया, लेजेंड स्टूडेंट हो, एक प्रकार से इंटेलिजेंट भी स्टूडेंट हो आप। तो पढ़ाई कीजिए, तैयारी कीजिए, सारा कॉन्सेप्ट समझिए। क्या है पढ़ाई करने का एक क्या है स्मार्ट तरीका भी होता है, एक नॉर्मल तरीका भी होता है। एक प्रकार से जो स्मार्ट तरीका फॉलो करते हैं वो काफ़ी अच्छा ग्रो करते हैं, और जो क्या है हार्ड वर्क करते हैं वो भी ग्रो होते हैं, लेकिन एक प्रकार से प्रेशर बना होता है, प्रेशर बनता है माइंड पर कि हमें ये क्वेश्चंस तैयार करना है, हमें इतने परसेंट लेकर आना है। लेकिन आप क्या स्टडी का एक रूटीन बना लीजिए, टाइम टेबल बना लीजिए और उसी से हिसाब से पढ़ाई कीजिए, स्मार्ट तरीका ढूंढिए। समझ में आ गया? तो उसी से पढ़ाई कीजिए, सारा कॉन्सेप्ट है। और 2023 वाला जी आपको कॉन्सेप्ट लग रहा है कि पिछले साल पूछा गया था, हर साल पूछा जा रहा है, तो अथवा लगकर बाबू पूछा जाता है। समझ में आ गया? तो देखिए काफ़ी स्टूडेंट को हमारी जो बाबू और ये वाला वर्ड क्या है अच्छा नहीं लग रहा है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि क्या है एक प्रकार से आप हमारे भाई बहन आप एक प्रकार से आप हमारी स्टूडेंट्स ही हो, तो सारे तैयार करना है, सारे कॉन्सेप्ट को समझना है और आपकी जो तैयारी है Sociology की अच्छे से करानी है। समझ में आ गया? तो सातवां जो क्वेश्चन है, टेलीविज़न के माध्यम से होने वाले परिवर्तनों की रूपरेखा का प्रकाश डालिए। जो टेलीविज़न के माध्यम से होने वाले परिवर्तनों की क्या है रूपरेखा पर आपको प्रकाश डालना है। इसका आंसर देना ये नहीं कि फनी वे में आपको लिखकर इसका हमने क्या है पेपर देखा था उसमें क्या है बच्चे ने क्या किया है कि क्वेश्चंस लिख दिया, उसके बाद में उसका टॉर्च वाला बना दिया है। तो ये सब सीन बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल भी मत करना है। आपने वो वीडियो नहीं देखा है हमारा कि बोर्ड एग्जाम में मत करना ये गलतियाँ, तो जाकर वो क्या है गलतियाँ वाला वीडियो जरूर देख लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और बोर्ड एग्जाम में वो गलतियाँ आप नहीं करेंगे। तो यहाँ पर देखिए 2020 में क्वेश्चन जो है पूछा गया था। आठवां क्वेश्चन देखिए क्या है, कृषक एवं नव किसान आंदोलन का मध्य अंतर बताइए। अब देखिए क्वेश्चंस क्या होते हैं प्यारे विद्यार्थी, क्वेश्चन आपका इस तरह से पूछा जाएगा। अब जैसे यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है आठवां कि कृषक एवं नव किसान आंदोलन के मध्य अंतर बताना है, यानी डिफरेंस बताना है कि भैया कृषक क्या है और नव किसान क्या है। तो इनमें आपको डिफरेंस बताना है। तो इसमें क्या है अथवा लगकर भी पूछा जा सकता है कि कृषक समाज से पड़ने वाले प्रभाव के बारे में लिखिए, तो अथवा में पूछा जाएगा, लेकिन जो इसका आंसर होगा एक ही होगा। क्वेश्चन क्या है एग्जामिनर घुमा फिरा देता है, लेकिन वहां पर क्या है आपको घुमा घूमना फिरना नहीं है, आपको सीधा क्वेश्चन का आंसर लिखना है। इससे रिलेटेड जो भी आए, कृषक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आ जाए कि हाँ लगे कि ये आ, क्या है अथवा लगकर लगा है, तो उसका आंसर आप लिख दीजिए, वहां पर संकोच मत कीजिएगा। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, UP board के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए तैयारी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, भारत में जनसंख्या नीति पर प्रकाश डालिए। क्या है भारत में जो जनसंख्या नीति है, ये जो क्वेश्चन है ये आपके जियोग्राफी हो गया, ये आपका से क्या है सिविक्स हो गया, ये आपका सिविक्स में क्या है हालांकि कम पूछा जाता है, लेकिन Sociology और जियोग्राफी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन क्या है पूछा जाता है, और उसमें भी पूछा जाता है शिक्षा शास्त्र में। तो ये सारे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा हालांकि क्या है जियोग्राफी और Sociology में ही पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में क्या है आंसर आप क्या इसको एक बार पढ़ लिए होंगे चाहे जियोग्राफी में या किसी भी में, तो इसका आंसर आप बनाकर भी लिख सकते हैं बाबू। क्या है भारत में जनसंख्या नीति पर क्या है प्रकाश डालिए, बार बार आदत हो गया है। देखिए भारत में जनसंख्या नीति पर प्रकाश डालना है आपको, क्या इसका आंसर लिखना है पूरा कि भैया भारत में जनसंख्या किस तरह से बढ़ रही है, इसके बारे में क्या है, जनसंख्या किस प्रकार से हानि है या लाभ है, इसके बारे में आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाना है। समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए दस नंबर प्रश्न, सारे क्वेश्चंस को आप लोग कॉपी में पेन लेकर बैठ जाइए और सारे क्वेश्चंस को लिख लीजिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तैयार कर लेंगे तो आप ही के लिए इंपॉर्टेंट होगा, मैं बार बार बता रहा हूँ क्योंकि पेपर आप ही देने जाएंगे और हम यही हमारा अनुमान है कि भैया आप लोग अच्छे परसेंट लाएं। 95 का किसी का टारगेट होगा, किसी का 99 का टारगेट होगा। तो देखिए भाई, टारगेट आपको अचीव करने के लिए मेहनत करना पड़ेगा। ये नहीं कि आप सोच लीजिए कि हमें इतना लाना है और आप रील देख रहे हैं, क्या शॉर्ट देख रहे हैं, उसके बाद में व्हाट्सअप में लगे, तो बाबू आप क्या ये समय छोड़ दीजिए, क्योंकि एक आपका महीना है। ये नहीं कि आप छोड़िए, छोड़िए मत, लेकिन कम कीजिए, उसके लिए क्या है टाइम टेबल बना लीजिए कि हमें भैया इतना फिफ्टी मिनट हमें क्या है ये चलाना है, उसके बाद में हमें पढ़ाई करना है, क्योंकि बहुत ही कम समय बचा है, इसीलिए हमें तैयारी करनी है अच्छे से। समझ में आ गया? सारा कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा। और कुछ बातें क्या है हमारी जो ये बोलने वाली बातें हैं, कुछ लोगों को अच्छी नहीं लग रही है, तो अच्छी नहीं लगी है तो उसको आप इग्नोर करके आप वीडियो को आगे बढ़ा दीजिए। समझ में आ गया? तो देखिए, भारतीय जाति व्यवस्था में हो रहे वर्तमान परिवर्तनों की क्या है व्याख्या करना है आपको। 2023 और 2024 के यानी इस साल के बोर्ड एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या है पूछे जा सकते हैं। समझ में आ गया? ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, आधुनिक बाजार की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जो आधुनिक बाजार है इसके क्या है जो प्रमुख विशेषताएं हैं इसका आपको क्या है वर्णन करना है, इसके बारे में इसका पूरा कॉन्सेप्ट बताना है कि भैया ये आधुनिक बाजार होता है, इसकी विशेषताएं ये होती हैं। समझ में आ गया? एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, 2019 में पूछा गया था, 2022 में और 2023 में, लगातार 2022 और 23 में पूछा गया था। मैं आपको डेट भी बता देता हूँ ताकि आपको क्या है क्वेश्चंस को समझने में आसानी हो कि भैया ये पूछा जा रहा है तो इस बार भी पूछा जाएगा और तैयार कर लेना है। आपने हमारा कॉपी वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देख लीजिएगा Sociology का कि बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखते हैं। जब वो आप वीडियो देख लेंगे तो उससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा कि बोर्ड एग्जाम में कॉपी कैसे लिखी जाती है। कॉपी लिखने का कई सारे तरीके हैं, लेकिन मेजरली दो तरीके होते हैं, एक स्मार्ट तरीका, एक नॉर्मल तरीका। एक टॉपर स्टूडेंट जो तरीका अपनाता है वो स्मार्ट तरीका होता है, जिससे क्या है वो कॉपी भी लिखता है, राइटिंग से लिखता है, उसके बाद लिखने का तरीका भी मालूम होता है और वो क्या है भैया सौ में से सौ लेकर आता है। समझ में आ गया? सौ में से सौ परसेंट लेकर आता है। तो वही तरीका हमने बताया हुआ है कॉपी वाले वीडियो में, जाकर आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। बारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, जातीय विषमता को दूर करने के लिए, जातीय जो विषमता है इसको दूर करने के लिए अपनाई गई कुछ नीतियों का वर्णन कीजिए। क्या है जो अपनाई गई कुछ नीतियां हैं इसको आपको वर्णन करना है, यानी इसके बारे में भैया आपको बताना है कि ये जातीय विषमता, जैसा कि आपको पता होगा जो हमारे ग्रामीण समाज में है और खासकर जो ग्रामीण समाज में है क्या है जाति के ऊपर ज़्यादा वो है कि भैया आप इस जात से हैं, आप दलित जात से हैं, आप क्या ब्राह्मण जात से हैं, आप शूद्र जात से हैं, तो ये क्या है जो ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा चल रहा है। तो इसके बारे में इसका आपको जा-, जातीय जो विषमता है इसके बारे में दूर करने के, यानी इसके आपको उपाय सुझाना है, तो उपाय के लिए आपको इसका आंसर देना है। तो बारह नंबर क्वेश्चन है, इसको आप लिख लीजिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को रोक कर भी लिख सकते हैं, क्योंकि आपके लिए क्या है समझना इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं। तेरह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, राष्ट्र को परिभाषित करना क्यों कठिन है। जो राष्ट्र है इसको परिभाषित करना क्यों कठिन है। आधुनिक समाज में राष्ट्र और राज्य कैसे बंधित हैं। जो आधुनिक समाज है इसमें जो राष्ट्र और राज्य है कैसे क्या है बंधित है, इसके बारे में आपको बताना है। एनसीईआरटी का प्रश्न है, क्या है एनसीईआरटी का प्रश्न है, 2020 और 2024 में क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो तैयार कर लीजिएगा।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। मैं सारे क्वेश्चंस बताऊंगा जो आपके सोशियोलॉजी खासकर समाजशास्त्र के लिए इंपॉर्टेंट है। और आर्ट्स के जितने भी स्टूडेंट हैं चैनल पर नए तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आर्ट्स के हम सभी बच्चे की सभी सब्जेक्ट की तैयारी करा रहे हैं। सिर्फ आपको इंग्लिश हमारे चैनल पर नहीं मिलेगा, हालांकि पिछले साल से मिलने लगेगा, इंग्लिश नहीं मिलेगा। गृह विज्ञान आपको कुछ वीडियोज़ मिल जाएंगी, हालांकि मैं गृह विज्ञान का टीचर नहीं हूँ, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को बता, बता दूंगा तो इसके बारे में। उसके बाद में कला, जो आपका कला है संस्कृत, ये चार सब्जेक्ट का आपको वीडियो हमारे चैनल पर नहीं मिलेगा। संस्कृत हालांकि हिंदी में तो उसके बारे में मैं बता देता हूँ, समझ में आ गया। तो यहाँ पर देखिए जो चौदह नंबर प्रश्न है क्या पूछा गया है कि साक्षरताकार पद्धति क्या है, इसके गुणों की क्या है विवेचना करना। जो साक्षरताकार पद्धति है ये बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है 2023 और 2021 में। यहाँ पर देखिए 2021 और 2023 में क्या पूछा गया है क्वेश्चन, तैयार कर लीजिएगा। सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको जैसा कि मैंने बताया क्वेश्चन बैंक में आपको मिल जाएगा। आपके पास जो भी क्वेश्चन बैंक है मैटर नहीं करता, बस आप क्वेश्चंस को ढूंढिए। क्वेश्चंस को ढूंढने के लिए, क्योंकि ज़्यादा चैप्टर तो है नहीं आपके पास, क्या है एक में क्या है एक में ज़्यादातर आपका छः या सात सब्जेक्ट होंगे। कितने होंगे? छः या सात सब्जेक्ट नहीं चैप्टर्स होंगे। जैसा कि एक में क्या है खंड जिसको क्या है सेक्शन ए कहते हैं, उसमें सेवन चैप्टर्स हैं। उसके बाद में जो आपका सेक्शन बी है उसमें क्या है एट चैप्टर है। समझ में आ गया? तो सारे को तैयार कर लीजिए। यहाँ पर देखिए पंद्रह नंबर की ग्रामीण समाज में सामाजिक परिवर्तन पर एक निबंध लिखिए। जो ग्रामीण समाज है इसमें सामाजिक परिवर्तन पर एक निबंध लिखना है। 2020 में पूछा गया था, 2022 में सॉरी 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था एनसीईआरटी का। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, भारत में महिला आंदोलन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए। जो भारत में भैया महिला आंदोलन है इसके जो प्रमुख कारण है इसके बारे में आपको इसका उल्लेख करना है। 2020, 2022 और 2023 में क्या है ये प्रश्न पूछा गया था, तैयार कर लीजिए और लिख लीजिएगा जरूर आप वीडियो को रोक कर। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, उपनिवेशवाद के कारण क्या है, जो उपनिवेशवाद है इसके कारण जाति व्यवस्था में क्या-क्या परिवर्तन आए इसके बारे में बताना है। जो जाति व्यवस्था है भैया उपनिवेशवाद के कारण आपको बताना है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपनिवेशवाद के कारण जाति व्यवस्था में क्या-क्या परिवर्तन आए इसके बारे में आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि सारा इंपॉर्टेंट है लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें भी हम ये वाला सिग्नेचर लगाते हैं। समझ में आ गया। अट्ठारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, भारत में स्त्री पुरुष के अनुपात में गिरावट के कारणों का उल्लेख कीजिए। भारत में स्त्री पुरुष क्या है अनुपात में जो गिरावट हुई है इसके कारणों के बारे में इसका उल्लेख करना है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं बता देता हूँ, वीडियो को रोक कर भी आप क्या लिख सकते हैं। क्वेश्चंस को लिख लीजिएगा और क्वेश्चंस को आप याद कर लीजिए। याद कैसे करेंगे हमने उसका भी कॉन्सेप्ट बता दिया, लेकिन मैं फिर से बता देता हूँ।
आपको क्या करना है, जो लॉन्ग क्वेश्चन है, आपकी राइटिंग भी नहीं बैठ रही है तो आपको दो पेज क्या है, पहले लॉन्ग क्वेश्चन आप एक दो चार लाइन क्या है, चार लाइन याद कर लीजिए, फिर क्या है कॉपी में किसी लिख लीजिए, फिर लाइन याद कीजिए, फिर कॉपी में लिख लीजिए। इससे आपका दो फायदा होगा, आपका राइटिंग स्किल इंप्रूव होगी, दूसरा आपको क्वेश्चन जल्दी से याद होगा। समझ में आ गया? तो यही बेस्ट मेथड है जिसको हम भी फॉलो करके क्या अच्छे मार्क्स लेकर आए थे और सारा क्वेश्चन हमको क्या याद हो गया था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, नातेदारी से आप क्या समझते हैं? नातेदारी से आप क्या समझते हैं इसके बारे में बताइए। इसकी श्रेणियों का वर्णन कीजिए भैया, नातेदारी से ये समझते हैं तो नातेदारी के बारे में इसकी श्रेणियों का क्या है वर्णन करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, हालांकि देखिए क्या पूछा गया है कि पूंजीवाद को एक क्या है सामाजिक, यहाँ पर देखिए पूंजीवाद को एक सामाजिक व्यवस्था के रूप में समझाइए और पूंजीवादी व्यवस्था की विशेषताएं बताइए। क्या है आपको एक इसका क्या पूंजीवादी व्यवस्था को क्या समझाना है, पूंजीवादी व्यवस्था की विशेषताएं बतानी है। एनसीईआरटी का प्रश्न है आपका 2024 में पूछा जाएगा इस साल के बोर्ड एग्जाम में भी, समझ में आ गया, पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, अस्पृश्यता क्या है, अस्पृश्यता से आप क्या आशय है, इसके प्रमुख आयामों का वर्णन कीजिए। जो उसके प्रमुख आयाम है इसके बारे में आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, तैयार कर लीजिएगा। देखिए बाबू वाला वर्ड काफ़ी ज़्यादा निकल रहा है, क्या है जो मैं क्या है एक प्रकार से ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ तो वहाँ पर भी यही बोलता हूँ, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे होते हैं, छोटे छोटे नहीं क्या है सीनियर होते हैं एक प्रकार से हाई स्कूल इंटरमीडिएट का, तो हालांकि मैं इंटरमीडिएट का पढ़ाता हूँ तो इंटरमीडिएट के ही स्टूडेंट होते हैं, तो उनको क्या है हम यही कहते हैं, बाबू कहते हैं, उसके बाद में क्या बच्चा कहते हैं, स्टूडेंट्स कहते हैं, विद्यार्थी कहते हैं। तो इस पर आप क्या है गुस्सा मत होइएगा, आप लोग बुरा मत मानिएगा। तो समझ में आ गया। तो 21 नंबर क्वेश्चन हमने बता दिया है, यहाँ पर सारे क्वेश्चंस को हमने बता दिया है, आप लोगों ने देखा होगा वीडियो, वीडियो को रोक कर भी आप सारे प्रश्न को लिख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप ही लोगों के लिए वीडियो हमने बनाया था। काफ़ी विद्यार्थी का कमेंट था हमारे बीच में कि सर वीडियो बनाइए विस्तृत उत्तरीय प्रश्न पर, तो आज का ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए क्या है डेडिकेटेड था। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आपके लिए कुछ नया लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, पढ़ते रहिए और अच्छे से तैयारी बोर्ड की करते रहिए।